निकिता की शादी हुए अभी कुछ ही दिन हुए थे। वो ससुराल से मायके रहने आई थी।
आ गई मेरी लाडो। हाय कितनी दुबली लग रही है। क्या हुआ, खाना नहीं दिया क्या तेरी सास ने? <laughs> अरे ओ माँ, खाना? ऐसा खाना आपने तो देखा भी नहीं होगा। वहाँ एक बार पांच तरह की सब्जियाँ बनती हैं। अपने यहाँ हाँ, क्या ही बनता है। खाना कोई उसे कहा जाता है, एक दाल और एक सब्जी।
शारदा जी सोच में पड़ जाती है, क्या ये मेरी ही बेटी है जो सिर्फ पांच दिनों में ही इतना बदल गई है? थोड़ी देर के बाद
क्या माँ कितनी गर्मी है यार इस घर में। मेरे घर में तो पूरा दिन एसी चलता रहता है। हाँ ये देखो वो घिसा पिटा सा कूलर, उसमें जो डिफरेंट साउंड्स आते हैं उससे लगता है अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति में इस कूलर ने भी भाग लिया होगा। अरे नहीं बेटी, ऐसे कैसे बात करती है तू भी ना। अच्छा ला, मैं तेरे ऊपर पंखा कर देती हूँ।
और वो हाथ के पंखे से उसे हवा करने लगती है। थोड़ी देर के बाद उसके पापा घर आते हैं। अरे मेरी राजकुमारी, तू घर आ गई? और उसे आकर गले लगा लेते हैं।
ओफो पापा जी, हाउ डर्टी स्मेल, आप डियो क्यों नहीं लगाते हो? या कितनी स्मेल आ रही है आपके पास से।
पापा जी शॉक्ड हो जाते हैं कि क्या ये मेरी वही बेटी है जो मुझे ऑफिस से आते ही गले लगा लेती थी और एक घंटे तक छोड़ती नहीं थी। थोड़ी देर के बाद
बेटा कल नाश्ते में तू क्या खाएगी मेरी लाडो बता ना, वही बनाऊंगी मैं तेरे लिए। अरे माँ, मैं अब आप लोगों की तरह ब्रेकफास्ट में ग्लास भर के चाय और पार्ले जी तो खाती नहीं हूँ। अब मैं ब्रेकफास्ट में सिर्फ फ्रूट्स और ड्राई फ्रूट्स ही लेती हूँ। वैसे भी माँ, मैं आजकल डाइट पर हूँ। अब अपने एरिया में कोई ढंग का जिम तो है नहीं जो मैं ज्वाइन भी कर लूँ। हाँ बेटा, ला कर रख लिया है तेरे लिए।
अगले दिन सुबह के वक्त
उठ गई मेरी बिटिया। ओ my God माँ, ये आपका गद्दा है कि पत्थर की चट्टान? अरे मेरे घर में मेरे मैट्रेस पर अगर आप सो लेंगी ना तो एकदम मक्खन मलाई है, मक्खन मलाई। आय हाय, मेरे पति ने पूरा दो लाख रुपए का बेड बनवाया है। हमारे रूम का इंटीरियर पूरे आठ लाख रुपए का है। और ये क्या तुम झाड़ू पोछा लगा रही हो? मेरे ससुराल में ऐसे कोई झाड़ू पोछा नहीं करता है। और मेरे ससुराल में जब पता चलेगा ना कि मेरे यहाँ नौकर नहीं है तो क्या होगा? बाप रे बाप, ये मेड्स वाले काम मेरे बस के तो नहीं है अब।
एकदम से सावित्री जी का दिमाग फिर जाता है।
अब आएगा बिटिया तुझे असली मजा, जब माँ बजाएगी तेरा बैंड बाजा।
अगले दिन सुबह के वक्त
निक्की, ओ निक्की, अरे अभी तक सो रही है, जल्दी से उठकर आओ।
निकिता बाहर आती है।
क्या हुआ माँ, क्यों चिल्ला रही हो? हो मेरी कमर, आपका ये गद्दा। हाँ उसका इलाज मैंने आज कर दिया है, जल्दी नहा धो लो और पापा आज तुम्हें ससुराल छोड़ आएंगे। वैसे भी तुझे हम भिखारी और ये घर झुग्गी लग रहा है बेटा। क्या ससुराल?
अरे यार, मैं तो दस दिन की कहकर आई थी और अभी तो सिर्फ तीन दिन हुए हैं। वो लोग क्या सोचेंगे? ऊपर से मेरी नंद आ रखी है। नहीं नहीं, अरे नहीं माँ, मैं तो आपके पास रुकने आई हूँ, मैं ससुराल नहीं जाना चाहती हूँ। ओ मेरी भोली मम्मा, मेरी प्यारी मम्मा, मैं हूँ ना तेरी प्यारी बिटिया, बनाऊंगी मैं तेरे लिए गर्मा गर्म नाश्ता।
निकिता ये कह के नाचने लगती है। फिर उस दिन काफी टाइम बाद निकिता किचन में जाती है। निकिता देखती है कि किचन में काफी खाली डिब्बे रखे हुए हैं।
मम्मी घी कहाँ है? मम्मी इसमें ऑयल भी बहुत कम है। हाँ बेटा, ये ले घी, ये रखा है। ये क्या माँ, पॉलिथीन में घी? हमारे घर में इससे पहले तो कभी ऐसे घी नहीं आया, हमेशा पापा बड़े से डब्बे में ही घी लाते थे।
सावित्री जी चुप हो जाती है। निकिता फिर पूछती है तो सावित्री जी रोने लगती हैं।
अरे माँ, क्या हुआ आपको? आप रो क्यों रही हो? बेटा, जो तू आज ही अपनी ससुराल की खूबियाँ गिना रही है, बस तेरी आंखों में यही खुशी देखने के लिए तेरे पापा ने अपने जीवन की सारी कमाई तेरी शादी में लगा दी।
निकिता शॉक्ड हो जाती है।
क्या मम्मी, ये क्या कह रही हो आप? मुझसे तो बहुत बड़ी गलती हो गई। मैं इतने दिनों से आपको ताने दे रही हूँ माँ, मुझे माफ कर दो।
निकिता फिर खुशी खुशी अपने घर का सारा काम करती है और फिर कभी भी अपनी माँ पापा को ऐसे नहीं बोलती है।